कानाटक विदासवा उप्चुनाओं में येदी यूरप्पा ने शांदार प्रदर्शन कर बहुमत हासिल कर लिया है इस जीत के बाद उनके सामने नई चुनाती खड़ी हो गई है येदी यूरप्पा ने जीतने वाले विदायकों को मंतरी बनाने का एलान कर दिया था लेकि कि उन्हें ग्रह P.W.D. सचाई और उर्जा जैसे मजबूत मंतराले दिलाया जाएं बताया जो रहा है कि विदायकों कमानना है कि येदी यूरप्पा सरकार उनके दम पर चल रही है ऐसे में उन्हें मजबूत मंतराले दिये जाने चाहिए गौर्दलब है कि 5 दिसंबर को 15 सबा सीटों पर हुए उपचुनाव में भाजपा ने 12 सीटे जीती हैं इन सीटों पर जीतने वाले वो नेता हैं जो कॉंग्रिस जैडियेस के बागी होकर भाशपा में आये थे येदी यूरप्पा के सरकार बने रहने के लिए 7 विदायकों की जरूरत थी लिहाजा इस नत 14 विदायकों के स्तिफी के कारण सरकार गिर गए थी इसके बाद भाशपा के येदी रप्पा सरकार बने सभी बागी विदायकों को पूर विदानसभा अध्यक्ष ने अयू के करार दिया अब 15 सीटों पर उप्चुनाव कराए गए हैं तो सीटों के लिए हाई कोर्ट में